हेलो फ्रेंड्स उम्मीदे मुझे कि आपको मेरी लाश्ट वाली वीडियो काफी पसंद आई होगी गाईज आप सभी ने मेरी पिछली वीडियो में देखा है था कि जब हमने सल्फियूरिक एसिड और सक्कर को आपस में मिक्स किया था गाईज मुझे बिलकुल भी नहीं पता है कि इन दोनों के अंदर इस सल्फियूरिक एसिड को जब मैं डालूँगा तब उसके साथ क्या रियक्सन होगा तो चलिए करके देखते हैं इसे हम तब तक घिलाते रहेंगे जब तक इसके अंदर की बच्ची होई सक्कर इस दूद के साथ पूरी मिक्स ना हो जाए तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो हमारी सक्कर है वो दूद के अंदर पूरी इस तरह से मिक्स हो चुकी है अब इसके अंदर ये SELFURIK ACID को डालते हैं तो अब मोझे चैनि चयाओ कि अब देखा इसके अंतर कोई भी रेक्शन नहीं हुआ या और यह पूरी तरह से काला होच का लुuchar और इसलिए काफी जादा गरम हो चुका यह ठोड़ किसी प्रकार का कोई भी रियक्शन महीं हुआ था तो friends हमने इसको काफी देर तक ऐसे ही रखा पर इसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी reaction नहीं हुआ था अब इसके उपर आग लगाते हो और देखते क्या आग लगाने से इसमें कोई reaction होता है तो guys इसका मतलब साफ है कि अगर हम दूद को सक्कर और सल्फूरिक एसीड के बीच में डाल देते हैं तब इन दोनों के साथ में कोई भी reaction नहीं होता है ना ही इस पर आग लगती है और ना ही इसमें से black snake निकलता है तो guys अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करना ना भूलेगा और ऐसी बहुत सारी experiment वाली वीडियो आपके लिए मैं लेकर आता रहूँगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दीचे subscribe कर लिए और पास मैंस notification बेल पर क्लिक करिए ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकें जैन